आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशिन की फोटो खीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ नमस्कार दोस्तों तो प्रश्ट है भोजन बनाने की प्रक्रिया होती है पहला विकल पे सभी पॉंधो में दूसरा विकल पे हरे पॉंधो में तीसरा विकल पे सुखे पॉंधो में और चौत्था विकल पे केवल जलिये पॉंधो में तो हम सबी जानते हैं कि जो पॉंदे हैं वो अपना भूजन स्वयम से बना सकते हैं और पॉंदे अपना भूजन स्वयम इसलिए बना सकते हैं क्यों उनमें क्या होता है chlorophyll नामक एक क्या होता है हरित वर्णफ यह हम कहेंगे हरा pigment होता है जो कि chlorophyll नामक होता है इस chlorophyll नामक pigment की वज़़ से ही पौन्धे क्या होते हैं हरे होते हैं तो जितने भी हरे पौन्धे हैं हम कहे सकते हैं कि उन में क्या होता है chlorophyll होता है और इसी क्लोरोफिल की होने की वजह से वो क्या कर सकते हैं अपना भोजन स्वयम से बना सकते हैं तो जितने भी हरे पॉंदे हैं वो ही सिर्फ अपना भोजन बना सकते हैं क्लोरोफिल उनमे ही होता है जो सूखे पॉंदे होते हैं वो अपना भोजन स्वयम नहीं बना सकते हैं तो यानि उनका क्लोरोफिल खतम हो चुका है, तो अब वो भोजन नहीं बना सकते हैं, तो इस प्रशन का सही जो उत्तर होगा, वहाँ होगा विकल्प नमबर दो, यानि हरे पॉंदो में ही भोजन मनाने की प्रक्रिया होती है, पहला जो विकल्प है सभी पॉंदो में तो यह जबी भोजन नहीं बना सकते हैं क्योंकि वह भी कलोरोफिल का अभाव होता है, लेकिन इसके लावा सथल पर भी कुछ ऐसे पॉंदे हैं, बहुत सार ऋंदे हैं, इंफन्द जो कि अपना भोजन खुद से बना सकते हैं, तो इस प्रशन का जो सही उत्तर होगा, वहाँ होग हरे पौंधे, चाहे वो जल में हो, चाहे वो स्थल में हो, वो अपना घुजन स्वयम बना सकते हैं, ठीक है, तो इसलिए बाकी के विकल्प गलत होंगे, और उत्तर दो आपका सही होगा, धन्यवाद.